तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सलमान खान सर की सिकंदर फिल्म की अपडेट्स के बारे में और सनी देओल सर की Border 2 फिल्म की ऑफिशियल रिलीज डेट के बारे में और भी बॉलीवुड की बहुत सारी अपडेट्स इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो पे शुरू से अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे सलमान खान सर की सिकंदर फिल्म के अपडेट्स के बारे में। तो दोस्तों आपको बता दें कि इस फिल्म में पहले सलमान खान सर के अपोजिट मेन लीड एक्ट्रेस के लिए त्रिशा कृष्णन और कियारा आडवाणी जी को लेने की बात चल रही थी, पर दोस्तों अब लेटेस्ट अपडेट निकलकर सामने यह आ रहा है कि इस फिल्म में सलमान खान सर के अपोजिट रश्मिका मंदाना जी को फाइनल कर लिया गया है, जिसके बारे में अभी से कुछ देर पहले ही रश्मिका मंदाना जी ने अपने इंस्टाग्राम के स्टोरी में एक पोस्ट शेयर करके दर्शकों को बताई हैं, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। वैसे दोस्तों आपको बता दें कि इस फिल्म के डायरेक्टर हैं ए आर मुरुगदास जी, जिन्होंने इससे पहले गजनी और हॉलीडे जैसी फिल्में बना चुके हैं और इस फिल्म में म्यूजिक प्रीतम चक्रवर्ती सर दे रहे हैं और इस फिल्म का बजट 400 करोड़ रुपया है और ये फिल्म अगले साल ईद पे रिलीज होने वाली है। तो ही दोस्तों बात करें सनी देओल सर की Border 2 फिल्म की ऑफिशियल रिलीज डेट के बारे में, तो दोस्तों आपको बता दें कि इस फिल्म में सनी देओल सर के साथ आयुष्मान खुराना सर भी नजर आने वाले हैं और ये फिल्म 23 जनवरी 2026 में रिलीज होने वाली है और इस फिल्म को प्रोड्यूस टी सीरीज के मालिक भूषण कुमार सर कर रहे हैं। तो वही दोस्तों बात करें अक्षय कुमार सर, मोहनलाल सर और Prabhas sir star film Kannappa के अपडेट्स के बारे में, तो दोस्तों आपको बता दें कि इस फिल्म की शूटिंग अक्षय कुमार सर खत्म कर चुके हैं और अब प्रभास सर इस फिल्म की शूटिंग को ज्वाइन कर लिए हैं और ये फिल्म 2025 में रिलीज होने वाली है। तो वही दोस्तों बात करें अल्लू अर्जुन सर की Pushpa 2 फिल्म के अपडेट्स के बारे में, तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा कि पुष्पा फिल्म का पहला गाना पुष्पा पुष्पा आज से कुछ दिन पहले ही रिलीज हुई थी, पर दोस्तों अब इस सॉन्ग के बारे में अपडेट्स ये है कि ये सॉन्ग इंस्टाग्राम पे ट्रेंडिंग नंबर 1 पे ट्रेंड कर रही है, जिसके बारे में अभी से कुछ देर पहले टी सीरीज के ऑफिशियल इंस्टाग्राम पे एक पोस्ट शेयर करके दर्शकों को बताया गया, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो वही दोस्तों बात करें मनोज बाजपेयी सर की आने वाली फिल्म भैया जी के अपडेट्स के बारे में, तो दोस्तों आपको बता दें कि इस फिल्म का ट्रेलर रिलीज हो चुका है, जिसमें मनोज बाजपेयी सर पहली बार इस तरह का एक्शन करते हुए दिख रहे हैं और इस ट्रेलर को देखने से ही पता चल रहा है कि ये फिल्म दर्शकों को भी पसंद आएगी और ये फिल्म इसी 24 मई को थिएटर्स में रिलीज होने वाली है। वैसे दोस्तों अगर आपने इस ट्रेलर को नहीं देखा है तो जाकर देख सकते हैं, इस चैनल पे रिलीज हो चुका है। और अगर आप लोगों ने इस फिल्म के ट्रेलर को देख चुके हैं तो आपको ये ट्रेलर कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। और ऐसा ही अपडेट पाने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।